हेलो दोस्तों प्रिदेश एलेक्ट्रिकल्स में आपका स्वागत है आज किस वीडियों में रिवाइंड करने वाले हैं चार स्लाट टेबल फैन मोटर को तो दोस्तों इस मोटर के अंदर केपिसिटर यूज नहीं किया जाता है सीधे वाइंडिंग से दो वायर निकल कराते हैं ठीक है यह 220 वोल्ट पर काम करता है इसके आरपीम 1440 होते हैं तो देखिए दोस्तों यह चार स्लाट टेबल फैन मोटर है दोस्तों यह जो पीवी सी पेपर है मैं इसमें साथ नमबर यूज कर रहा हूं और मैंने पेपर लगा कर कंप्लीट कर दिया है अब मैं वायर और डाटा बता रहा हूं तो देखिए दोस्तों कोई बनाने के लिए 30 दोस्ति नमबर कोईर यूज करना है человек का इसकाइब लगबक 650 डाड्म करना है प्रके दोस्तों मैंने चार पना लिये हैं है तो देख़िए दोस्तों पईला कोईल इन उसलोट में इस स्लोट में आएगा, बीच में कोई भी स्लोट खाली नहीं राएगा, ठीक है, यह हमारा पहला कॉयल लेते हैं, इन दो स्लोट के अंदर डाल देते हैं, कॉयल को अच्छे से स्लोट के अंदर डालने के बाद, आपको नेक्स्ट इस्टिप क्या करना होता है, ऐसे ही दूसरी कॉयल को डालना है, ठीक है दोस्तों? तो देखिए दोस्तों बहुत ही आसानी से कॉयल चला जाता है, ऐसे ही चारो कॉयल को अंदर डाल देना है, आसे आसे मैं मालेक्स से पालने में ग 1 तो तो इसे अंदर देना है,ẽ ज दो को जब दच्चान के कर आसे एफिता देना है, नह ।ो देने जा गूस, वीस्टिऊ के पूल को ये दुतके दो हैं, कि अन्हां आड़ा है कि आड़ा है आप देख सकते हैं कि इतने अच्छे से हमारे कोईल कम्प्लीट हो चुके हैं और अब आते हैं हम अपने मोटर के कनेक्शन के तो हमको करना क्या है अब आते हैं अब आते हैं अब आते हैं ये देखिए हमारी मोटर बार के कम्प्लीट हो चुकी है अब हम इसको दागे से बांद देंगे दागा आपको ज्यादा टाइट नहीं बांदना है अराम से इसको बांद देना आप टेप भी लगा सकते हैं लेकिन इसमें टेप लगाने को ज़रूर देखिए है अब दागे से बांद देखिए है अब हम आपको बांद देखिए है अब हम ओर को ज़्याद देखिए अब देखिए है झाल झाल कर देखिये हमारा दागा बन चुका है तरफ कंप्लीट हो गया है देखिये कि तच्छा लग रहा है अब हम आते हैं दूसरी तरफ उपने कनेक्शन की तरफ इनके पूरे कोईलों की कनेक्शनों कोला को लग कर लेना है अब हम इसको कनेक्शन करने के लिए कि एक पहला चोर उठाते हैं और एक तार को छोड़ने कबार तीसरे में जोड़ देते हैं आइसे ही दूसरी कॉल सित करना है यह देखिए आप देख सकते हैं देखिए हमने इनके कनेक्शन कर दिये हैं ऐसे ही आपको भी करने हैं ठीक है यह देखिए हमारे कनेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं हमने चारों कनेक्शन कर दिये हैं और इसके दो थो वायर बाहर निकाल लिये हैं यहाँ यहाँ दिये हैं कर दो दो आगा है झाल झाल अब हम इसमें तार को जोड़ दाएंगे इसमें दोनों चोरों में और इसमें स्विप डाल के इसको दागे से बान देंगे अब हम इसमें दागे से बांद रहे हैं अब हम इसमें दागे से बांद रहे हैं और धागा बांद कर इसको कम्प्लीट कर दिया है यह अब हमारी मोटर विल्कुल से तयार हो चुकी है कम्प्लीट हो गई है अब दोस्तों यह देखिए आप देख सकते हैं कम्प्लीट है हमारी मोटर कि अगर आपको फिर भी कुछ समझ में न आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और इमेल भी कर शकते हैं कर दो अधर आप कर दो कर दो झाल झाल